ये जो ISRO के जो रॉकेट्स है, हर रॉकेट में ये यूज़ होता है, जहाँ से उनका पैनल, जो कंट्रोल पैनल है, उसमें से जो वायरिंग जाता है और लास्ट में जो फायरिंग स्टेज आती है, वहाँ पे उसके फायरिंग स्टेज के आजू बाजू ये यूज़ होता है। इसमें क्या होता है कि जब ये फायरिंग होता है तो बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है वहाँ। वो टेम्परेचर कई कई चीज़ों को मेल्ट कर देता है और वो मेल्टिंग और गर्म होने से, शॉर्ट सर्किट होने से बचाने के लिए ये कंपोनेंट यूज़ होते हैं। माने इसका ड्यूअल यूज़ है, एक ये इनिशियली इग्निशन सिस्टम से के लिए काम करता है और नेक्स्ट फेज इग्निशन हो जाने के बाद ये इंसुलेशन के काम करता है। देखो, ये कैसे प्राप्त हुआ, ये तो इन लोगों को माने ISRO वाले को दिक्कत हुई होगी और इसीलिए उन्होंने इंडियन मेक इन इंडिया का सोचा था और ढूंढते ढूंढते हमें हमारे पास आए थे, तो हमने जॉइंटली इनके साइंटिस्ट के साथ बैठ के ये डेवलप किया था। और दूसरा आपका सवाल है कब से, तो ये हम 1994 से, माने अभी 30 साल से हम ये लोग को ये Components देते हैं। ये बहुत क्रिटिकल है, क्रिटिकल नहीं है, बहुत क्रिटिकल है। और इसका प्रोसेस ISRO साइंटिस्ट के साथ हमने एस्टेब्लिश किया था। रॉ मटेरियल स्टेज से लेके फिनिश Components तक इसका पूरा एसओपी वर्कआउट किया था और वो एसओपी के मुताबिक हम लोग काम करते हैं। और ISRO की ISRO को जो रिक्वायर्ड क्वालिटी है क्वांटिटी में हम उनको देते हैं। देखो, ये तो देश की सेवा है, बराबर है। और मैं ऐसा मानता हूँ कि हर नागरिक को कुछ ना कुछ देश के लिए करना चाहिए, चाहे वो महत्वाकांक्षा का प्रोजेक्ट हो या नॉर्मल प्रोजेक्ट हो। हर नागरिक को अपनी ड्यूटी निभानी चाहिए और हर नागरिक को मेक इन इंडिया का कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन करना चाहिए, ताकि तरीके से हम लोग फॉरेन पे डिपेंडेंस कम करें। यही मेरा मैसेज है हर नौजवानों को।